बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, वेलकम टू माय चैनल. नाजरीन, आज मैं आपके साथ बहुत ही अमेजिंग, बहुत ही यूज़फुल और बहुत ही यूनिक टिप्स शेयर करने जा रही हूँ। इन टिप्स के इस्तेमाल से आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदे होंगे किचन के कामों में भी और घर के कामों में भी। जिस काम को करने में आपको घंटों लगते थे वही काम अब आपका मिनटों में हो जाएगा। बस आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो का अंत तक लाजमी देखें और इन टिप्स से फ़ायदा उठाएं। तो चलें शुरू करते हैं अपनी पहली टिप बिना टाइम ज़ाया किए। नाजरीन, चाय पीना तो तकरीबन सभी को पसंद होता है, लेकिन क्या आपको पता है कि चाय में लोग बहुत ज़्यादा मिलावट करते हैं जो हमारी सेहत के लिए ठीक नहीं है। चाय में ऐसे कलर का इस्तेमाल किया जाता है जो हमारी सेहत पर बहुत बुरे असरात छोड़ता है। इनसे हमारी तबीयत भी ख़राब हो सकती है। यहाँ पर मैंने दो तरह की चाय की पत्ती ली है। अब मैं आपको बताऊंगी कि आपने असल चाय की पत्ती में और मिलावट वाली में फ़र्क कैसे करना है। अब मैं दो गिलास पानी के लूँगी, एक सादा गिलास और एक डिज़ाइन वाला। ये दो तरह के गिलास मैंने इसलिए लिए हैं ताकि आपको इनमें फ़र्क वाज़ेह नज़र आ जाए। एक बाउल से मैं एक गिलास में चाय की पत्ती डालूंगी और दूसरी बाउल से दूसरे गिलास में। तो जैसा कि आप देख सकते हैं कि दोनों गिलासों में मैंने चाय की पत्ती डाल दी है। अब मैं चम्मच के साथ इनको अच्छी तरह से मिक्स करूंगी। तो जैसा कि आप देख सकते हैं कि एक गिलास में बहुत जल्द कलर डार्क हो गया है, मतलब इसमें कलर डाला गया है, जबकि दूसरे गिलास में अभी भी ज़्यादा कलर नहीं आया। तो इससे ये साबित हुआ है कि जिसमें जल्दी कलर आ गया है उसमें कलर का इस्तेमाल किया गया है। ये मिलावट वाली चाय की पत्ती है और दूसरे गिलास में बिल्कुल भी चाय की पत्ती मिलावट वाली नहीं है। इसलिए जब भी आप चाय लेकर आएं तो इस तरीके से उसका टेस्ट लाजमी करें ताकि आप भी मिलावट वाली चीज़ों से बच सकें। आप भी लाजमी एक बार इस टिप को ट्राई करके देखें, आपको इसका रिजल्ट इंशाल्लाह हंड्रेड परसेंट मिलेगा। तो इस टिप को बनाने के लिए हम लेंगे एक दरमियाना साइज़ का प्याज। इसको हम ग्रेटर से ग्रेट करेंगे। आपने इसको बारीक ग्रेट करना है क्योंकि हमें सिर्फ इसका जूस चाहिए। अगर हम इसको बारीक ग्रेट नहीं करेंगे तो इसका जूस अच्छी तरह से नहीं निकलेगा। एक प्याज से जितना जूस निकलेगा वो हम सारा यूज़ करेंगे। तो जैसा कि आप देख सकते हैं कि हमने प्याज को ग्रेट कर लिया है। अब हम इसका जूस निकालेंगे। तो इसके लिए हम लेंगे एक छलनी, उसमें हम इस प्याज को डालेंगे और चम्मच के साथ दबाकर इसका सारा जूस एक बाउल में डाल लेंगे। अब हम इस जूस में डालेंगे हाफ गिलास पानी। फिर हम इसमें डालेंगे डेटॉल टू टेबलस्पून।
अब हम इसमें ऐड करेंगे citric acid one tablespoon. Citric acid को हम टाटरी भी कहते हैं। अब हम इसमें डालेंगे सिरका, तकरीबन टू टेबल स्पून। सिरका को हम ज़्यादातर चाइनीज़ खानों में इस्तेमाल करते हैं। ये आपको किसी भी जनरल स्टोर से आसानी से मिल जाएगा। अब हम इसमें डालेंगे काफूर। काफूर की दो टिक्कियों को पीस कर हम इसका पाउडर बना लेंगे और फिर इसमें डालेंगे। काफूर आपको आसानी से पंसार की दुकान से मिल जाएगा। अब हम इन तमाम चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। नाजरीन, छिपकलियां तो तकरीबन सभी के घर में होती हैं। इनसे घिन भी बहुत आती है और इनसे डर भी बहुत लगता है। ये ज़्यादातर किचन में, बाथरूम्स में और लाइट्स के पास होती हैं। इनसे जान छुड़ाना बहुत मुश्किल होता है। आज की स्टेप में आपका ये मसला भी सॉल्व हो जाएगा। तो जैसा कि आप देख सकते हैं कि हमने इन तमाम चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है। अब हम इसको स्प्रे वाली बोतल में डालेंगे कीप के साथ। इसमें हमने कोई भी केमिकल इस्तेमाल नहीं किया, लेकिन ये फिर भी बाजार के महंगे स्प्रे जैसा ही काम करेगा। लेकिन उसमें जहरीली अद्वियात का इस्तेमाल किया जाता है जो सांस के जरिए हमारे जिस्म में दाखिल हो जाती हैं। ये इंसानी सेहत के लिए ठीक नहीं है, ख़ास तौर पर बच्चों के लिए। इसलिए आप ज़्यादातर घरेलू नुस्खों पर अमल किया करें। तो आपने ये करना है कि जहाँ पर भी आपको छिपकली नज़र आ जाए उस पर इस स्प्रे को कर दें। छिपकली उसी वक्त बेहोश होकर गिर जाएगी। अगर आप इसको दीवारों पर स्प्रे करेंगे तो छिपकलियां बिल्कुल भी उस दीवार पर नहीं आएंगी, क्योंकि इस स्प्रे की स्मेल उनको बहुत बुरी लगेगी, वो दुम दबाकर भाग जाएंगी। ये टिप आपको इंशाल्लाह हंड्रेड परसेंट फायदा देगी। आप भी लाजमी एक बार इस टिप को ट्राई करके देखें, आपको ये टिप बहुत पसंद आएगी इंशाल्लाह। नाज़रीन, आपने अक्सर देखा होगा कि जब हम महीने का राशन वगैरह लाते हैं तो दालें हम लाजमी लाते हैं। बाज़ दफ़ा हमारी दालें एक महीने से भी ज़्यादा देर पड़ी रहती हैं। ज़्यादा देर पड़ी रहने के बाद इनमें कीड़े पड़ जाते हैं, जिसकी वजह से हम इसको फेंक देते हैं। आजकल इस महंगाई के दौर में अगर हम इनको फेंक दें तो हमें बहुत ज़्यादा दुख होता है। आज मैं आपके साथ ऐसी ज़बरदस्त टिप शेयर करूंगी जिससे आपकी दाल छः माह तक कीड़ों से महफूज रहेगी। तो यहाँ पर मैंने ली है मसूर की दाल। इसको महफूज करने के लिए हम लेंगे कैस्टर ऑयल। इसके दो तीन ड्रॉप्स हम हाथ पर डालकर सारी दाल पर लगाएंगे। आपने इस तरह से सारी दाल पर ऑयल लगाना है। ध्यान से देख लें ताकि जब आप दाल को सेव करें तो आपको कोई भी टेंशन ना हो। आप इस तरीके से सारी दालों को महफूज कर सकते हैं। मैं भी इसी तरीके से दालों को महफूज करती हूँ। इससे हमारी दालें छः माह तक कीड़ों से महफूज रहती हैं। तो ये देखें, हमने अच्छी तरह से सारी दाल पर ऑयल लगा लिया है। अब हम लेंगे एयर टाइट जार, उसमें हम इस दाल को डाल देंगे।
आपने एक बात का लाजमी ध्यान रखना है कि आपका एयर टाइट जार मुकम्मल खुश्क होना चाहिए, इसमें ज़रा सी भी नमी ना हो, क्योंकि अगर जार में ज़रा सी भी नमी हुई तो आपकी दाल से अजीब सी स्मेल आना शुरू हो जाएगी, फिर आपकी दाल ख़राब हो जाएगी। तो जैसा कि आप देख सकते हैं कि हमने सारी दाल एयर टाइट जार में डाल दी है। अब आप इसको बंद करके जहां पर मर्जी रखें, आपकी दाल छः माह तक कीड़ों से महफूज रहेगी। आप भी लाजमी एक बार इस टिप को ट्राई करके देखें, आपको इसका रिजल्ट इंशाल्लाह हंड्रेड परसेंट मिलेगा। नाजरीन, ये टिप मेरी बहुत ही यूनिक है। इस तरह का झाड़ू हम रोज़मर्रा अपने घर में इस्तेमाल करते हैं। जब हम इसको इस्तेमाल करते हैं तो बाज़ दफ़ा ये हमारे हाथों पर ज़ख्म कर देता है, क्योंकि इसकी साइडों पर कुछ नुकीले से कांटे टाइप कोई चीज़ होती है जो हमारे हाथों को ज़ख्मी कर देती है। आज मैं आपको ऐसी ज़बरदस्त टिप बताऊंगी जिससे आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। तो इसके लिए हम लेंगे एक सॉक्स। इस तरह की एक सॉक्स गुम हो गई थी तो मैंने सोचा कि क्यों ना मैं इसका इस्तेमाल कर लूं। अब हम इस सॉक्स को झाड़ू के नीचे वाले पार्ट पर लगाएंगे। इस तरह की पुरानी सॉक्स को हम ज़्यादातर बेकार समझकर फेंक देते हैं, या फिर अगर एक सॉक्स गुम हो जाए तो दूसरी सॉक्स को भी हम बेकार समझकर फेंक देते हैं। लेकिन फेंकने की बजाय हम इनका इस्तेमाल बहुत से कामों में कर सकते हैं। तो जैसा कि आप देख सकते हैं कि हमने झाड़ू पर सॉक्स को लगा लिया है। अब आप इससे जैसे मर्जी सफाई करें, आपके झाड़ू से ना तो तिनके अलग-अलग होंगे और ना ही ये अब आपके हाथों पर लगेगी। हमने बेकार चीज से अपने लिए आसानी पैदा कर ली है। आप भी इस तरह से बेकार चीजों को यूज करके अपने लिए आसानी पैदा कर सकते हैं। आप भी लाजमी एक बार इस टिप को ट्राई करके देखें, आपको इसका रिजल्ट इंशाल्लाह हंड्रेड परसेंट मिलेगा। नाज़रीन, अगर आप फूल गोभी को फ्रीज़र में फ्रीज करना चाहते हैं तो क्या आप फ्रिज में फूल गोभी को ऐसे ही रख देते हैं? फूल गोभी में अक्सर ही कीड़े मकोड़े होते हैं। आप इसे हरगिज़ भी इस तरह से फ्रीज ना करें, क्योंकि ये कीड़े मकोड़े फ्रिज में रखी हुई हमारी बाकी चीज़ों में भी घुस सकते हैं। अब आप ध्यान से देखें इस वीडियो को, मैंने इस फूल गोभी को गैस स्टव पर लो फ्लेम पर रख दिया है। इस तरह से आपने भी रखना है। इसको हम लो फ्लेम पर 20 से 30 सेकंड के लिए रखेंगे और इसके नीचे वाले पार्ट्स को जलाएंगे। इससे ये होगा कि इसमें जो भी कीड़े होंगे वो मर जाएंगे। तो हमारे 20 से 30 सेकंड हो गए हैं और गोभी के नीचे वाले पार्ट्स भी जल गए हैं। अब हम इसको नीचे उतार लेंगे और इसके जले हुए पार्ट्स को हम छुरी से उतार लेंगे। आपने देखा होगा कि फूल गोभी में बहुत से कीड़े निकल आते हैं। जब हम इसको फ्रिज में ऐसे ही रख देते हैं तो ये कीड़े हमारी फ्रिज में रखे बाकी खानों में और फलों में घुस जाते हैं, तो इनसे हमारी चीजें खराब भी हो सकती हैं। ये तरीका बहुत अच्छा है गोभी को फ्रीज करने का, इससे आपकी गोभी के जायके में भी कोई फर्क नहीं आएगा। तो ये देखिए, हमने गोभी के जले हुए पार्ट्स को उतार लिया है। अब हम इसके छुरी के साथ छोटे-छोटे से टुकड़े कर लेंगे और गले सड़े पार्ट्स को हम निकाल कर बाहर फेंक देंगे। ये तो वक्ती तौर पर इसको सेव करने के लिए मैंने इसके बड़े-बड़े पार्ट्स किए हैं। जब आपने इसको पकाना हो तो तब आप इसको काट कर अपने हिसाब का कर लें जैसे आप पकाते हैं, और पकाने से पहले आपने इसको लाजमी धोना है। तो ये देखिए, हमने इसके टुकड़े कर लिए हैं। अब हम लेंगे एयर टाइट कंटेनर। इसको हमने धोकर मुकम्मल खुश्क कर लिया था। अब हम इसमें रखेंगे गोभी। आपने एक बात का और ध्यान रखना है कि गोभी भी मुकम्मल खुश्क होनी चाहिए। तो ये देखें, हमने फूल गोभी को कंटेनर में डाल दिया है। अब आप इसको फ्रिज में रखें, आपकी गोभी एक हफ्ते तक खराब नहीं होगी। आप भी लाजमी एक बार इस टिप को ट्राई करके देखें, आपको इसका रिजल्ट इंशाल्लाह हंड्रेड परसेंट मिलेगा।